हाँ दुबे जी,
सर जी सारी तैयारियां हो गई है।
जैसा मैंने कहा था वैसा ही किया है ना?
छोटा मुंह बड़ी बात सर जी, आपके कहे से सूत भर भी कभी अलग किया है मैंने? भाभी जी, दादी, गुड्डी और अंकित को लेकर मैं मंदिर जाऊंगा एक गाड़ी में, और दूसरी गाड़ी आपको और विविधा बिटिया को बिठाकर सीधे रुकेगी दिल्ली।
दिल्ली? आपने दिल्ली के लिए गाड़ी क्यों की? ये लोग दिल्ली क्यों जाएंगे?
दुबे जी आप चलिए।
ये नहीं दुबे जी, मुझे बताइए आप, विविधा और उसके पापा दिल्ली क्यों जाएंगे?
दुबे जी आप चलिए।
अभी यहाँ मंदिर में कुछ ही घंटों में शादी और मंदिर जाना है, मंदिर के बजाय दिल्ली क्यों जाएंगे?
दुबे।
मुझे बताइए, बताइए मुझे क्या चल रहा है? मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। क्यों क्यों आप विविधा को लेकर दिल्ली जा रहे हैं जबकि कुछ ही घंटों में शादी है? मंदिर क्यों नहीं चल रहे आप हमारे साथ? मुझे बताइए ना प्लीज, मेरा दिल बैठा जा रहा है। क्या बात है, बोलिए ना, बोलिए।
हाँ बहन जी नमस्कार, बोलिए।
नमस्कार भाई साहब, शादी की तैयारियां अच्छे से चल रही है ना? आप लोग समय से पहुंच जाएंगे?
जी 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 जी। लगता है वो एक दो घंटा लेट हो जाएगा। दरअसल क्या है ना, माता जी की तबीयत खराब हो गई।
क्या माता जी की तबीयत खराब हो गई है? भाई साहब बहुत ज्यादा खराब है क्या?
नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, उम्र का तकाजा है, ये तो अब चलता रहेगा। घर के बाकी लोग यहाँ उनकी देखभाल करेंगे। मैं विविधा को लेकर आ जाऊं।
भाई साहब, ये तो बहुत चिंता में डाल दिया आपने। ऐसे मौके पर सब हो तो ही अच्छा लगता है, पर माता जी की सेहत वो तो ज़्यादा ज़रूरी है। ठीक है, हम आपको और विविधा का इंतज़ार करेंगे, आप लोग जल्दी आ जाइए।
जी जी, शुक्रिया। शादी की तैयारियां तो सब पूरी।
जी हाँ, सब तैयारियां हो गई हैं, बस आप लोगों का बेसब्री से इंतज़ार है।
जी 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 जी। वो क्या है कि विविधा जो है वो दादी से बहुत उसका जुड़ाव है, लगाव है, लेकिन आप लोगों से मिलने की उसे इतनी खुशी है और वो इस रिश्ते से इतनी खुश है कि मैं क्या बताऊं आपको। आप लोग बिल्कुल चिंता ना करें, हम जल्दी दिल्ली पहुंच रहे हैं। अरे बहन जी, वो रवीश, मेरा मतलब है कुंवर साहब तो समय पे पहुंच जाएंगे ना?
भाई साहब, आप उस बात की चिंता बिल्कुल मत कीजिए, रवीश आपको बिल्कुल तैयार मिलेगा, बस आप लोग आ जाइए।
जी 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 शुक्रिया। जी जी नमस्कार।
नमस्कार।
तुम अपनी मां से कहना कि तुम्हारी मां कल आकर मुझसे मिले। कुछ बातें बड़ों के मुंह से ही शोभा देती हैं। आज एक बाप बहुत खुश है क्योंकि उसकी बिटिया की शादी होने वाली है। लड़की वाले लड़की के लिए सामान खरीदेंगे और लड़के वाले लड़के के लिए सामान खरीदेंगे। तुम्हें मैंने कहा था ना कि शादी से पहले मिलना नहीं। शादी के आगमन की भव्य तैयारियां की गई, ऐसी तैयारियां जो आज तक किसी ने नहीं देखी होगी।
आप इस रिश्ते से खुश हैं ना?
बहुत खुश हूं मैं, क्योंकि
अच्छा है, इससे अच्छा क्या हो सकता है?
मतलब आप विविधा की शादी की तैयारी कर रहे थे, लेकिन अथर्व के साथ नहीं, किसी और लड़के के साथ।
तुम्हारी समझदारी शुरू से ही कमजोर है, लेकिन अब समझ में आ गया है तो जान भी लो, ये सारी तैयारियां पहले से की गई हैं और बहुत ध्यान से की गई हैं, और अब ये रंग लाएगी।
कैलाश जी, हमें ये रिश्ता मंजूर है। आपकी बेटी विविधा की शादी मेरे बेटे रवीश के साथ ही होगी। कर्नल साहब की आखिरी इच्छा हम जरूर पूरी करेंगे।
आशीर्वाद लो, पैर छुओ, बिल्कुल मां समान। मां समान क्या, मां है।
मतलब उस दिन वो जो औरत आई थी।
कुछ खास मेहमान आ रहे हैं।
इतना बड़ा धोखा अपने परिवार, अपनी बेटी के साथ कैसे कर सकते हैं आप? कैसे?
ऐसे तो तुम देख ही रही हो, और करना तो था ही। जानती हो ना तुम मुझे, मेरा नाम कैलाश कश्यप है। फिर तुमने कैसे ये समझ लिया कि मैं हार मान लूंगा? मैं मर जाऊंगा लेकिन अपनी बेटी को उस दूध वाले के साथ शादी नहीं करने दूंगा। मेरी बेटी जो मेरी पूजा करती थी वो उस दूध वाले के साथ घर बसाना चाहती है। ऐसा इस जन्म में तो नहीं होगा। अंधे हो तुम सब, सब कुछ सामने तुम लोगों के नाक के नीचे हुआ और तुम लोगों को कानों कान खबर नहीं हुई।
विविधा और अथर्व सोच रहे हैं मैंने हाँ कर दी। वो दूध वाली सुजाता खुशी में उछल उछल के नाच रही है और तुम्हारे दिमाग के बारे में क्या कहना, कुछ कहना ही बेकार। मैंने कसम खाई थी कि विविधा की शादी एक ऐसे खानदान में करूंगा जिसका रुतबा और पैसा मुझसे बड़ा होगा। लड़का खानदानी होगा, संस्कार होंगे उसके। ऐसा नहीं होगा कि उसका वंश ना हो, उसके बाप का नाम होगा। इसलिए विविधा की शादी अथर्व से नहीं, रवीश से होगी।
भगवान के लिए ऐसा मत कीजिए, मत कीजिए ऐसा। मैं आपके आगे हाथ जोड़ती हूँ, मैं पैर पड़ती हूँ आपके, ऐसा मत कीजिए। विविधा अथर्व से बहुत प्यार करती है जी, दोनों को अलग मत कीजिए। वो उसके बिना जिंदा नहीं रह पाएगी, मर जाएगी।
वो ऐसा सोच रही है क्योंकि उसने अभी दुनिया नहीं देखी है। एक ऐसी दुनिया जिसकी चकाचौंध में वो अथर्व को याद ही नहीं करेगी। खुश तो रहेगी वो, क्योंकि मैंने ये सब सिर्फ उसकी भलाई के लिए किया है। और अब जब तुम ये जान ही रही हो तो तुम भी मेरे साथ दिल्ली चलोगी। मैं, विविधा और तुम, और शादी पूरी करने के बाद ही हम लोग यहाँ वापस लौटेंगे।
नहीं, मैं आपको हरगिज़ ऐसा नहीं करने दूंगी।
हाथी घोड़ा पालकी, बर्थडे कन्हैया लाल की, आज शाम 6:10 पर star plus पर।
star plus के ऐसे ही और बेहतरीन लम्हे देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे YouTube channel को।